सफ़र जिंदगी का हो या सड़क का, बैलेंस बहुत ज़रूरी होता है और इसलिए हमें कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए। पर इसका मतलब ये नहीं कि नब्बे की उम्र में नाव चलाना सीखा जाए।
You're doing a lot better than I did. You're going round again, are you?
जिस उम्र में आंखों पे लेंस होना चाहिए उस उम्र में ये नाव पे बैलेंस बना रहे हैं, बिगड़ गया ना।
उम्र और हुनर में कोई रिलेशन नहीं होता, किसी भी एज में कुछ भी सीख सकते हैं।
वाह, आजकल बहुत फिलोसफी मार रहा है,
वो अभी अभी नेटवर्क मार्केटिंग ज्वाइन किया हूँ।
<laughs> इसलिए असर दिख रहा है। <laughs> तो आज की वीडियो में ऐसे ऐसे बोट देखेंगे जिसने भारी नोटों की नुकसान की है। अब इन्हें देखिए, इतना उतावला तो गैस पर चढ़ा हुआ दूध नहीं होता बर्तन से बाहर आने के लिए, उतना उतावला ये है यमलोक जाने के लिए। खैर, गलती से कहीं से उफनाते हुए दूध में पानी की बूंद आ गिरी और बच गए यमलोक जाते जाते। तो आपने गांव, गली, मोहल्ले क्या हाईवे में भी ब्रेकर देखा होगा, लेकिन क्या पानी में ब्रेकर देखा है? जी हाँ, ये है जल मार्ग का ब्रेकर और ये नीचे से नहीं ऊपर से ब्रेक करता है। और इस जहाज वाले को यहाँ से निकालने की इतनी चुल मची थी जितना तो पाकिस्तान वाले को बम पटकने का नहीं होता। लो, हो गई ना दुर्घटना। इतना टुकड़ा तो छबरी लड़के का बाइक रोड पर गिरने से नहीं होता जितना इस जहाज का हुआ है। रेलवे फाटक पार करने की हड़बड़ी और चुनाव में ई वी एम की गड़बड़ी का क्या कहना, कहीं ना कहीं अखबार में देखने को मिल ही जाता है। लेकिन इस जहाज वाले का क्या हड़बड़ी मता था, क्या चुल मची थी इतनी कि इतने बड़े जहाज को चुल्लू भर पानी में उतार दिए। हो गई ना गड़बड़ी। इस पर बैठे हुए लोग आज भी इस बात पे कंफ्यूज है कि जहाज में पेट्रोल डाले थे, डीजल डाले थे या दारू डाल दिए थे, पलट गया। खैर, आपने ये तो सुना होगा कि बड़ी मछलियाँ छोटी मछलियों को निगल जाती है, लेकिन ये केस आपको मैं जहाज के मामले में दिखाता हूँ। आंख बंद डब्बा गायब, ये तो सुना होगा आपने, लेकिन यहाँ तो पूरा जहाज ही गायब हो गया। वैसे साइकिल पर बड़ी बोरी लादते समय ध्यान रहे कि सबसे पहले तो बैलेंस बना दे और दूसरी उसे ट्यूब से कस के बांध ले, वरना बीच रास्ते में ऐसी मत कत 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 देख ले आप, समझ में आ जाएगा।
जी हाँ, यहाँ देखें, जल में जलपरी नहीं जलपरा लादने की अपार कोशिश। वैसे बाइक या साइकिल और बोरी के मामले में आप लोगों में से कितने लोगों के साथ ऐसा हुआ है?
तेरे साथ तो हुआ ही है।
हाँ, वो तो सबके साथ होता है और तेरे साथ भी हुआ होगा।
ए, मेरे पास पैर नहीं है, मैं साइकिल नहीं चलाता हूँ, मैं तो हवाई जहाज उड़ाता हूँ।
अच्छा, अब देखिए, अगर दो सांड बीच बाजार में भड़क जाए तब भी इतने आमने सामने की लड़ाई नहीं करते। इन दोनों जहाज़ों ने ऐसे आमने सामने की टक्कर मारी है कि मैं इस बात पे कंफ्यूज हूँ कि दोनों कैप्टन कहीं नज़ारे देखने में व्यस्त थे या मोतियाबिंद की बीमारी है। सड़क अच्छी भी हो तो क्या फ़र्क पड़ता है, कुछ लोगों को फुटपाथ पर गाड़ी चलाने की आदत होती है। अब इन्हें ही देख लीजिए, लगता है कैप्टन साहब या तो नशे में धुत थे या ऑटो पायलट का टेस्टिंग कर रहे थे वो टेस्ला वाले को टक्कर देने के लिए। आग, पानी और vinay Kumar से नहीं टकराने का, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होता है।
अबे परसों तो आंधी से उड़कर पीपल के पेड़ पर लटक गया था।
चल चल काम कर अपना, बुलाया मैंने। खैर छोड़िए मजाक की बातें। और ये देखिए, लहरों से बाजी लगा रहे थे, पता नहीं लहरों ने कितने अंदर तक लहरा दिया। इसीलिए कहते हैं कि ज़िंदगी में रोटी बनाने वाला तवा और समुद्र में जाने के बाद बाबा ना बने। अगर इंसान के जुबान का ब्रेक फेल हो जाता है तो मुंह लाल हो जाता है, और अगर जहाज का ब्रेक फेल हो जाता है तो कईयों का बुरा हाल हो जाता है। हैं, सच में ब्रेक फेल है या जमीन पर चलाने का कोशिश किया जा रहा है? वैसे आजकल सरसों के तेल की औकात बैंक बैलेंस बिगाड़ने तक की हो गई है, लेकिन वही सरसों का तेल फ्लोर पे गिर जाए तो आपके पूरे शरीर का बैलेंस बिगड़ जाएगा।
अब वही सरसों का तेल गर्म करके मालिश करना पड़ेगा, वैसे हल्दी चूना तो लग ही गया होगा। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोगों में से कितने लोगों ने पानी के जहाज़ का सफ़र किया है, और अगर करे भी तो हमारे इस वीडियो को याद मत करें, और अगर करते हुए देख रहे हैं तो मत देखें यार, बस एंजॉय करें। ऐसा कभी कभी रेयर केस में होता है। तो बस वीडियो को लाइक करें, तब तक हम आपका सवाल लेते हैं और गोलगप्पे से पूछते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो सवाल है मोहन बाबू की तरफ से, और इनका सवाल ये है कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, बता भाई।
अब्दुल्ला एल आई सी का एजेंट था, इसलिए दीवाना था। शादी होने के दूसरे दिन ही पहुंच गया पॉलिसी बेचने।
<laughs> ये चक्कर था भाई। बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना मतलब यार बिना पूछे कहीं भी जाना और उस बीच में पड़ना, तो यही कहा जाएगा। वैसे जो भी हो, जैसा भी लगे, सिचुएशन और हालात पे डिपेंड करता है, लोगों के अपने अपने नेचर पे डिपेंड करता है कैसा क्या जो भी हो। बातों को साइड में करते हैं और वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करिए, और गोलगप्पे के लिए सवाल छोड़ सकते हैं, अगले वीडियो में आपका सवाल लिया जाएगा। और बस आज के लिए इतना ही, जय हिंद।
ひとまるごろく、凱旋は本線巡視船水木。